तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिटेल में समझेंगे MS word के दो ऑप्शंस के बारे में, जो कि होता है आपका page break और section break. अब ये दोनों ऑप्शंस आपको कहाँ मिलेंगे? ये मिलेंगे आपको लेआउट के टैब में, और ऊपर मिलेगा आपको page break और नीचे मिलेगा आपको section break. तो दोस्तों, अगर आपका कोई भी जॉब का इंटरव्यू हो या आप MS word सीखना चाहते हैं डिटेल में, मतलब आपको कॉन्सेप्ट सारे क्लियर करने हैं अपने MS word के, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि page break का कब आपने कब यूज़ करना है और साथ ही में section break का आपने कब यूज़ करना है और दोनों में क्या डिफरेंस होते हैं। तो दोस्तों, पूरी वीडियो ज़रूर देखना। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूँ क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, आप सबसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट रहेगी, नीचे दिए गए जो रेड कलर का Subscribe बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको computer related and mobile related notification हमेशा मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो।
तो दोस्तों, आज आपको समझाने वाला हूँ ब्रेक ऑप्शन के बारे में कि आप ब्रेक ऑप्शन को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो उसको समझाने के लिए देख लिया मैंने वर्ड ओपन कर लिया है और वर्ड ओपन करने के बाद मैंने यहाँ पे देखिए टेक्स्ट पे लिख लिया है। ये तकरीबन मेरा थ्री पेजेस का टेक्स्ट है जो मैंने लिखा है आपको समझाने के लिए ब्रेक ऑप्शन। अब ब्रेक ऑप्शन समझने से पहले आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि आपको ब्रेक ऑप्शन मिलेगा कहाँ पे। तो देखिए दो जगह मिलेगा आपको, या तो आप जाइए इंसर्ट टैब में, इंसर्ट टैब में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा page break का। तो जैसे आप क्लिक करेंगे इस पर तो page break यहाँ से भी आप इंसर्ट कर सकते हैं। और जो सेकंड है जहाँ से आप page break इंसर्ट कर सकते हैं वो है आपका लेआउट के टैब में। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा page break का। यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे जहाँ से आप page break इंसर्ट कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट में। तो आइए बारी बारी से इन ऑप्शंस के बारे में आज मैं आपको समझाता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पे हमने टेक्स्ट तो इंसर्ट कर लिया है और page break का मतलब क्या है कि अगर आपने किसी पेज को किसी पर्टिकुलर पॉइंट से ब्रेक करना है तो आप page break की मदद से कर सकते हैं दोस्तों। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने टेक्स्ट लिखा है और अगर आप चाहते हैं कि जहाँ तक जैसे हमने यहाँ तक टेक्स्ट लिखा, आप चाहते हैं कि नीचे का जो टेक्स्ट है वो अगले पेज से शुरू हो जाए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे? तो ज़्यादातर जो हमारे माइंड में आता है कि हम क्या करेंगे, डिवाइस के बाद क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हम एंटर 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 प्रेस करेंगे तो हमारा टेक्स्ट देखिए नेक्स्ट पेज पे चला गया। लेकिन उससे क्या होगा दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि जो भी हम चेंजेस यहाँ पे फर्स्ट पेज में करेंगे, मतलब यहाँ पे करेंगे, वो चेंजेस आपके यहाँ पे भी होंगे। अब लेट से अगर आप देखिए दोनों पेज पे देखते रहिएगा, जब हम यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद एंटर प्रेस किया तो आप देखेंगे नीचे वाला टेक्स्ट है वो नीचे चला गया। या आप यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट लिखेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो नीचे वाला टेक्स्ट अगेन नीचे शिफ्ट हो गया। तो मतलब जो चेंजेस आप इस पेज पे करेंगे वो चेंजेस आपके इस पेज पे भी इफेक्ट करेगा। और साथ ही में मैं अगर आपको होम टैब में जाके आपको एक ऑप्शन मिलता है शो एंड हाइड का, इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारे पैराग्राफ टैब आपको दिख जाएंगे। मतलब हमने एंटर एंटर तो प्रेस कर दिया, लेकिन यहाँ पे पैराग्राफ क्रिएट हो गए, मतलब अलग अलग पैराग्राफ टैब्स क्रिएट हो गए जहाँ जहाँ हमने एंटर प्रेस किया। तो दोस्तों ये तो बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है कि अगर आपने page break करना है, मतलब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे आपने page break करना है।
तो फिलहाल जो ये पैराग्राफ टैब है मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। तो इसको हटाने के लिए या तो आप होम टैब में जाइए और यहाँ पे पैराग्राफ का टैब है, इस पर क्लिक कर लीजिए, तो ये आपका पैराग्राफ टैब यहाँ से हट जाएगा। लेकिन मैं आपको बताता हूँ शॉर्टकट वे। शॉर्टकट तरीका क्या है कि आपने अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल बटन, शिफ्ट बटन और एट बटन, तो आपका यहाँ से पैराग्राफ जो टैब है वो यहाँ से हट जाएगा और आपका डॉक्यूमेंट सिंपल फॉर्म में आ जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ page break का आपने कैसे यूज़ करना है। तो इसके लिए क्या करना है, जहाँ से भी आपने page break करना है उसके आगे आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जाना है लेआउट के टैब में, ठीक है। लेआउट के टैब में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा ब्रेक का, इस पर क्लिक करना है और फर्स्ट ऑप्शन है page break का, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका पेज यहाँ से ब्रेक हो जाएगा। अब आप देखेंगे, अब मैं आपको दोनों पेज करके दिखाता हूँ, ठीक है। और जैसे मैं यहाँ पे देखिए एंटर प्रेस करता हूँ तो देखिए नेक्स्ट पेज हमारा इफेक्ट नहीं हो रहा है बिल्कुल भी, मतलब जो फर्स्ट पेज में चेंजेस करें नेक्स्ट पेज में यहाँ पे इफेक्ट नहीं हो रहा है। और आपने देखना है कि आपका page break इंसर्ट हुआ है नहीं हुआ है दोस्तों, तो उसके लिए आपने अगेन यहाँ पे होम टैब में जाना है और यहाँ पे शो एंड हाइड का ऑप्शन एक्टिवेट कर लेना है। फिलहाल मैं इसको शॉर्टकट की की मदद से करता हूँ ताकि आपको भी याद रहे कि क्या शॉर्टकट की होती है। अगर आपने शो एंड हाइड का ऑप्शन एक्टिवेट करना है तो क्या शॉर्टकट की होती है, वो होती है हमारी कंट्रोल बटन, शिफ्ट बटन और एट बटन। तो आपको यहाँ पे देखिए शो एंड हाइड का ऑप्शन भी एक्टिवेट हो गया। और आप देखेंगे यहाँ पे page break भी लिखा गया कि मतलब आपने यहाँ से ये वाला page break यहाँ से हो चुका है। मतलब अब जो भी ऑप्शन, जो भी चेंजेस आप यहाँ पे करेंगे वो आपके नेक्स्ट पैराग्राफ में इफेक्ट नहीं होगा। अब दोस्तों मैं यहाँ पे अगेन यहाँ पे पैराग्राफ टैब पे क्लिक करके इसको डीएक्टिवेट कर लेता हूँ। अब देखिए आप शॉर्टकट की की मदद से भी page break कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। तो मैं ज़्यादातर शॉर्टकट की का ही यूज़ करता हूँ। तो शॉर्टकट की जो आपने यूज़ करनी है वो है हमारी कंट्रोल एंटर। तो कंट्रोल एंटर से भी यहाँ पे page break आपका यहाँ पे ईजिली हो सकता है। और देखने के लिए अगेन आप होम टैब में जाएंगे और पैराग्राफ टैब पे क्लिक करेंगे, मतलब शो एंड हाइड का जो टैब है, तो आप देखेंगे यहाँ से page break इंसर्ट हो गया हमारे शॉर्टकट की की मदद से, जो कि होता है आपका कंट्रोल एंटर। तो आइए अब मैं इसको फिर से अंडू कर देता हूँ। तो अंडू करने के लिए देखिए या तो आप प्रेस कर लीजिए कंट्रोल जेड, ठीक है, अपने कीबोर्ड से। तो देखिए अंडू हो गया है। और अगेन हम एक बार और प्रेस कर लेते हैं कंट्रोल जेड, ताकि जो हमारा पेज है वो नॉर्मल पोजीशन में आ जाए जैसा पहले था। अब मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट ऑप्शन जो कि होता है आपका page break का। अब देखिए जब हम जाएंगे लेआउट के टैब में दोस्तों, तो आपको ब्रेक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है कॉलम का। I hope देखिए आपको फर्स्ट ऑप्शन समझ आ गया हो। अगर कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं इस ऑप्शन के बारे में। और देखिए अब नेक्स्ट ऑप्शन होता है आपका कॉलम का, मतलब अगर आप अपने टेक्स्ट को कॉलम में, कॉलम के फॉर्म में काम कर रहे हैं तो आप ये ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। तो उसके लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले मैं इस वाले टेक्स्ट को कॉलम में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो कॉलम में कन्वर्ट करने के लिए मैं क्या करता हूँ, इस टेक्स्ट को यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ।
सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए लेआउट के टैब में ही यहाँ पे साइड में ऑप्शन मिल जाएगा आपको कॉलम का। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे और जहाँ से जितने कॉलम्स आपने सिलेक्ट करने हैं यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, वन है, टू है, थ्री है। तो मैं यहाँ पे देखिए टू कॉलम सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देखेंगे आपका टेक्स्ट यहाँ पे टू कॉलम्स में डिवाइड हो गया है। अब क्या है कि अगर आपने देखिए ये वाला जो टेक्स्ट आपने लिखा है मतलब वीडियो का, आप चाहते हैं कि ये वाला टेक्स्ट आपके नेक्स्ट कॉलम से शुरू हो, तो अगेन हम एंटर एंटर प्रेस करेंगे तो ये बिल्कुल ही गलत तरीका है। तो इसके लिए हम यूज़ कर लेंगे कॉलम ब्रेक का। तो अगेन आपने ब्रेक में जाना है, लेकिन सबसे पहले आपने टेक्स्ट को जहाँ से आपने ब्रेक करना है वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने लेआउट के टैब में जाके ब्रेक में जाके कॉलम पे क्लिक करना है। तो आप देखेंगे जो ये वाला टेक्स्ट है यहाँ से देखिए कॉलम ब्रेक हो गया है और ये वाला टेक्स्ट आपका यहाँ से शुरू हो गया है। अब जो भी आप चेंजेस यहाँ पे करेंगे वो चेंजेस आपके नेक्स्ट कॉलम में इफेक्ट नहीं करेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने एंटर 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 प्रेस करा है, लेकिन यहाँ पे कोई भी इफेक्ट नहीं हुआ है। तो इस ढंग से दोस्तों आप कॉलम ब्रेक का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको again control Z Z Z press करके अंडू कर देता हूँ ताकि नॉर्मल पोजीशन में आ जाए। और साथ ही में मैं इस वाले जो टेक्स्ट को यहाँ से कॉलम भी हटा देता हूँ। तो मैंने टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद मैं कॉलम में गया और यहाँ पे कर दिया वन, तो ये वाला टेक्स्ट आपका सिंगल कॉलम में यहाँ पे आ गया है। साथ ही में जो हमारा शो एंड हाइड का ऑप्शन है इसको मैं कंट्रोल शिफ्ट और एट बटन से भी इसको ठीक कर देता हूँ। तो आइए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में जो कि है ब्रेक का, वो है हमारा टेक्स्ट रैपिंग का। अब ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। अब देखिए हमने यहाँ पे देखिए टेक्स्ट लिखा है, लेट से हमने यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ लिखा है। अब हम चाहते हैं कि जो हमने यहाँ पे ऐड लिखा है, ऐड के बाद यू है, हम चाहते हैं कि ये नेक्स्ट लाइन से शुरू हो। तो ज़्यादातर हम क्या करते हैं, इस ऐड के बाद क्लिक करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो आप बोलेंगे सर ये तो हमारा नेक्स्ट लाइन से शुरू हो गया है, तो इसमें क्या था, कुछ भी नहीं था। लेकिन दोस्तों बहुत कुछ था इसके अंदर। अगर आप यहाँ पे जाएंगे होम टैब में और यहाँ पे शो एंड हाइड का ऑप्शन एक्टिवेट करेंगे तो आप देखेंगे जब हमने एंटर प्रेस किया तो ये पैराग्राफ टैब हुआ, मतलब ये एज अ पैराग्राफ आपका कंसिडर हुआ है, ना कि एज अ सेंटेंस। लेकिन हम चाहते थे कि ये वाला जो टेक्स्ट है ये नेक्स्ट लाइन में तो चला जाए, लेकिन एज अ सेंटेंस ट्रीट हो, ना कि पैराग्राफ। तो उसके लिए आपने क्या कर सकते हैं, तो उसके लिए आप यूज़ करेंगे टेक्स्ट रैपिंग का। तो हम अगेन यहाँ पे देखिए बैक स्पेस प्रेस कर लेते हैं, तो अगेन देखिए यहाँ पे ये आ गया है और शो एंड हाइड ऑप्शन को भी यहाँ पे हम डीएक्टिवेट कर लेते हैं। और इस बार हम क्या करते हैं, ऐड के बाद क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम जाते हैं यहाँ पे लेआउट के टैब में। लेआउट के टैब में जाने के बाद ब्रेक में जाते हैं। ब्रेक में जाने के बाद टेक्स्ट रैपिंग पे क्लिक करते हैं। तो आप देखेंगे ये वाला टेक्स्ट आपका नेक्स्ट लाइन से शुरू हो गया है। लेकिन इस बार जब हम होम टैब में जाके शो एंड हाइड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे पैराग्राफ टैब का ऑप्शन नहीं आया है, बल्कि एज अ सेंटेंस का आया है। इसका मतलब क्या होता है, अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊँ, इस सिंबल का मतलब क्या होता है कि जो ये वाला सेंटेंस है ये नेक्स्ट लाइन से कंटिन्यू हुआ है। मतलब ये नेक्स्ट जो लाइन है ये हमारा पैराग्राफ नहीं ट्रीट हुआ है, एज अ सेंटेंस ही ट्रीट हुआ है। हमारा पैराग्राफ यहाँ से ट्रीट हुआ है, मतलब स्लाइड बार के बाद जब हमने एंटर प्रेस किया है तो ये हमारा पैराग्राफ है, मतलब नेक्स्ट वाला। बाकी जो ये पूरा हमारा है ये एक ही पैराग्राफ है। ठीक है, तो I hope आपको समझ आ गया हो कि आपने टेक्स्ट रैपिंग का ऑप्शन कैसे यूज़ करना है page break में।
तो आइए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट चीज़, वो होती है हमारी section break. अब section break आपको कहाँ मिलेगा? अगेन आप लेआउट के टैब में जाएंगे और ब्रेक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे section break का। तो आज मैं आपको बिल्कुल ही आसान तरीके से बता रहा हूँ section break के बारे में, ताकि आपको अच्छे ढंग से समझ आ जाए कि section break हमने कब कब यूज़ करना है और कैसे कैसे यूज़ करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर मैं कंट्रोल और स्क्रॉल से अपने टेक्स्ट का यहाँ पे जूम आउट करूँ, ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ पे हमारे थ्री पेजेस है। अब section break हमारा कब यूज़ होता है कि जब हमने अलग अलग पेज में अलग अलग सेक्शंस बनाने हों। तो I hope आपको समझ आ रहा हो कि page break क्या होता है और section break क्या होता है। page break का मतलब होता है कि इसी पेज को ब्रेक करना, मतलब एक पेज पे हमने क्लिक किया कहीं पे, क्लिक करने के बाद हमने कंट्रोल एंटर प्रेस किया तो वो page break हो गया, मतलब अगला टेक्स्ट हमारा नेक्स्ट लाइन से जा रहा है। लेकिन section break में क्या होता है कि हमारा जो टेक्स्ट है वो ब्रेक नहीं होता, बल्कि उसका एक अलग से सेक्शन बन जाता है। तो आइए मैं आपको समझाता हूँ। देखिए हमने यहाँ पे थ्री पेजेस टाइप करे हैं, लेकिन हम चाहते हैं दोस्तों कि जो हमारा फर्स्ट पेज है, ठीक है, ये तो हमारा पोर्ट्रेट में रहे, लेकिन हम चाहते हैं कि जो सेकंड पेज और थर्ड पेज है ये हमारा लैंडस्केप में हो जाए। तो वो आप कैसे कर सकते हैं? अगर मैं सिंपल तरीके से करूं, देखिए यहाँ पे क्लिक करूं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं देखिए लेआउट के टैब में जाऊं और ओरिएंटेशन पे अगर मैं लैंडस्केप करूं तो आप देखेंगे आपके तीनों पेजेस लैंडस्केप में आ गए हैं। लेकिन ऐसा तो हम चाहते नहीं थे, हम चाहते थे कि जो फर्स्ट पेज है वो हमारा पोर्ट्रेट में आ जाए और जो बाकी के पेजेस है वो हमारे लैंडस्केप में आ जाए। तो यहाँ पे काम आएगा आपका section break. तो हम कंट्रोल जेड प्रेस कर लेते हैं, तो अगेन देखिए हम नॉर्मल पोजीशन में यहाँ पे चले गए हैं। अब देखिए आपने section break इंसर्ट करना है। section break इंसर्ट करने के लिए आपने क्या करना है, क्योंकि आपको देखिए इस पेज के बाद, मतलब यहाँ ये वाला पेज आपको लैंडस्केप में चाहिए, तो हमने क्या किया, बिल्कुल शुरू में यहाँ पे क्लिक कर लिया, मतलब अपने सेकंड पेज में। और उसके बाद हम जाते हैं लेआउट के टैब में और यहाँ पे ब्रेक के ऑप्शन में, और इस बार मैं करता हूँ कंटिन्यूस पे क्लिक। तो जैसे मैंने कंटिन्यूस पे क्लिक किया, यहाँ पे section break इंसर्ट हो गया है। और इसको देखने के लिए अगेन हम यहाँ पे होम टैब में जाके पैराग्राफ टैब का यहाँ पे ऑप्शन क्लिक कर लेता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे section break आपका इंसर्ट हो गया है, मतलब यहाँ पे देखिए लिखा नहीं आ रहा है, लेकिन देखिए डॉटेड लाइन आपको नजर आ रही है, इसका मतलब क्या है कि section break आपका इंसर्ट हो गया है। तो आइए इसको देखने के लिए हम देखिए सेकंड पेज पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम जाते हैं लेआउट के टैब में और यहाँ पे ओरिएंटेशन को हम कर देते हैं लैंडस्केप। तो आप देखेंगे जो आपका फर्स्ट पेज है वो आपका पोर्ट्रेट में आ गया है, बाकी सेकंड और थर्ड पेज आपका लैंडस्केप में आ गया है। लेकिन आप चाहते हैं कि जो थर्ड पेज है वो पोर्ट्रेट में आ जाए, तो उसके लिए आपने क्या करना है, अपने थर्ड पेज के शुरू में यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपने यहाँ पे जाना है लेआउट के टैब में, ब्रेक में, और यहाँ पे कर देना है कंटिन्यूस। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा भी आ गया अब कि section break यहाँ पे इंसर्ट हो गया है कंटिन्यूस की फॉर्म में। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करते हैं थर्ड पेज पे और यहाँ पे लेआउट के टैब में ओरिएंटेशन इसको कर लेते हैं पोर्ट्रेट। तो आप देखेंगे, देखिए तीनों पेजेस यहाँ पे एक पोर्ट्रेट हो गया है जैसे कि आपको दिख रहा है, दूसरा हमारा दोस्तों देखिए लैंडस्केप हो गया है, थर्ड हमारा अगेन पोर्ट्रेट हो गया है। तो इस ढंग से दोस्तों आप section break यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आप section break किसी पर्टिकुलर सेक्शन पे, मतलब किसी पर्टिकुलर टेक्स्ट के बीच में इंसर्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको समझाता हूँ वो आप कैसे करेंगे।
अब आप चाहते हैं कि जो आपका टेक्स्ट है यहाँ पे, देखिए फर्स्ट पैराग्राफ जो हमने टेक्स्ट लिखा है फर्स्ट पेज में, आप चाहते हैं कि जो नीचे वाला टेक्स्ट है वो कॉलम में कन्वर्ट हो जाए। तो इसके लिए आप section break इंसर्ट कर सकते हैं बहुत ईजिली। आपने क्या करना है, अपने जहाँ पे भी section break इंसर्ट करना है उसके आगे क्लिक करना है। हमने देखिए स्लाइड बार के आगे क्लिक कर लिया क्योंकि हमने नीचे यहाँ पे section break इंसर्ट करना है। इसके बाद दोस्तों आपने लेआउट के टैब में जाके ब्रेक में जाके यहाँ पे कंटिन्यूस पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यूस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे एक section break यहाँ पे आपका इंसर्ट हो गया है यहाँ पे, और लिखा भी आ गया कि section break यहाँ पे इंसर्ट हो गया है। और उसके बाद जब हम यहाँ पे देखिए नीचे वाला टेक्स्ट है यहाँ पे क्लिक करेंगे, चाहता हूँ कि कॉलम में कन्वर्ट हो जाए, तो मैं यहाँ पे कॉलम पे क्लिक करके यहाँ पे टू करता हूँ तो आप देखेंगे नीचे वाला टेक्स्ट आपका कॉलम में कन्वर्ट हो गया और बाकी ऊपर वाला टेक्स्ट आपका एज इट इज़ सेम रहा। मतलब ये आपका एक अलग से सेक्शन है और ऊपर वाला अलग से सेक्शन है। वैसे जो भी आप करना चाहे सेक्शन में वो आप अलग अलग सेक्शन बना सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट में और उसमें ही चेंजेस कर सकते हैं, बाकी टेक्स्ट में कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। तो आई होप आपको पता लग गया हो कि section break कैसे काम करता है। तो आइए अब मैं आपको प्रेस कर लेता हूँ कंट्रोल जेड जेड, ठीक है, और जेड, मतलब ये ताकि नॉर्मल पोजीशन में आ जाए जैसे हमारा डॉक्यूमेंट पहले था। अब मैं आपको बताता हूँ कि section break में जो एक ऑप्शन होता है यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ लेआउट के टैब में, ब्रेक में जाऊँ और यहाँ पे एक ऑप्शन होता है आपका नेक्स्ट पेज का, ठीक है, तो वो आप कैसे कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, जहाँ पे भी आपने इंसर्ट करना है अपना section break, ठीक है, तो लेट्स से आप सेकंड पेज में इंसर्ट करना चाहते हैं तो आपने फर्स्ट पेज के यहाँ पे क्लिक कर लेना है, मतलब फर्स्ट पेज के एंड में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जाना है ब्रेक में और यहाँ पे एक ऑप्शन होता है आपका नेक्स्ट पेज का, तो जैसे क्लिक करेंगे आपका section break यहाँ पे इंसर्ट हो गया है। वैसे आप सेकंड पेज में भी section break इंसर्ट करना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल एंड में क्लिक कर लेना है, ब्रेक में जाना है, नेक्स्ट पेज पे जाएंगे तो यहाँ से section break भी इंसर्ट हो जाएगा। अब आप सेकंड पेज को लैंडस्केप करना चाहते हैं तो ईजिली आप सेकंड पेज पे क्लिक करिए और अगर आपने ओरिएंटेशन चेंज करनी है तो ओरिएंटेशन पे क्लिक करके इसको लैंडस्केप कर सकते हैं। तो आप देखेंगे आपका सेकंड पेज यहाँ पे बिल्कुल लैंडस्केप पोजीशन में आ गया है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको पता लग गया हो कि page break और section break कहाँ का यूज़ होता है और कैसे कैसे यूज़ होते हैं। अगर कोई भी डाउट हो आपको मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को Subscribe करना मत भूलना, क्योंकि हम ऐसे ही आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहेंगे हमेशा। तो until then good bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।